नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। और आज के उपाय में होगा आपके लिए बहुत ही खास उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं कार्यक्रम। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 7 अगस्त 2023 दिन सोमवार, श्रावण मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, सप्तमी तिथि है, अश्विनी नक्षत्र है। चंद्रमा आज मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य कर्क राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर 12 बजे से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक। जो भी जरूरी काम करना है इस अभिजीत मुहूर्त में कर लीजिएगा तो आपके कार्य अवश्य सफल होंगे। राहु काल का समय होगा सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट से सुबह नौ बजकर छह मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है पूर्व दिशा, तो पूर्व दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए धन लाभ के अवसर आज प्राप्त होंगे। सरकार से संबंधित कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। प्रॉपर्टी में निवेश का योग बन रहा है। नौकरी बदलने से अभी बचें। शत्रु पराजित होंगे। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। वृष राशि, अनजान लोगों से मुलाकात होगी। शत्रुओं से सावधान रहें। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। मित्रों से मदद मिलेगी। धन का लेन देन करने से बचना होगा। शुभ रंग सफेद। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। मिथुन राशि, व्यापार में सफलता मिलेगी। कुछ नया काम शुरू करने के लिए समय शुभ है। परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। परिवार में सुख बढ़ेगा। अपनी बात पर अड़े ना रहें, नुकसान हो सकता है। शुभ रंग हरा। उपाय, भगवान शिव की आरती करें।
कर्क राशि। कर्क राशि वालों को आज परिवार की सलाह से काम करना चाहिए तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। प्रॉपर्टी से संबंधित काम में आपको फायदा होगा, आपके काम बनेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। मन में तनाव रहेगा। व्यर्थ की चिंता से बचना होगा। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को दूध का दान करें। सिंह राशि। सिंह राशि वालों का मन खुश रहेगा। आज जिन लोगों के पास जॉब नहीं है उन्हें नौकरी के ऑफर मिल सकते हैं। अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। फैशन और ग्लैमर से जुड़े लोगों को सफलता मिलेगी। किसी चुनौती से दूर ना भागें। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। कन्या राशि। वाणी पर नियंत्रण रखें। धन लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं। ऑफिस में सहकर्मियों से सहयोग मिलेगा। मन आपका खुश रहेगा। सेहत ठीक रहेगी। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है कविता सिंह। कविता सिंह जी आपका सवाल ले रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। कविता जी की डेट ऑफ बर्थ है 11 मार्च 1995, सुबह 9 बजे भोपाल, मध्य प्रदेश का जन्म है इनका। कविता जी का सवाल यह है कि इन्हें जॉब कब मिलेगी। कविता सिंह जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी मेष लग्न की कुंडली है और मिथुन राशि है। आपका जन्म आर्द्रा नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो सितंबर 2017 से शुरू हुई है और ये सितंबर 2036 तक चलेगी। और शनि की महादशा में केतु की अंतर्दशा चल रही है जो जून 2023 से शुरू हुई है और ये जुलाई 2024 तक चलेगी।
आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए कविता जी, आपकी कुंडली में जहां ये एक नंबर लिखा हुआ है, ये है मेष लग्न, और मेष लग्न का स्वामी मंगल 20 डिग्री का वक्री होकर के चौथे घर में बैठा है। जॉब के लिए हमेशा देखते हैं दसवां घर, ये है दसवां घर जहां दस नंबर लिखा है, और आप यहां देख रहे हैं यहां शुक्र पंद्रह डिग्री का बैठा है और जो दसवें घर का स्वामी शनि है वो जाकर बैठ गया है ग्यारहवें घर में, इक्कीस डिग्री का अस्त है, सूर्य और बुध के साथ बैठा हुआ है। आपकी कुंडली के हिसाब से आपकी जॉब प्राप्ति का समय शुरू होगा जुलाई 2024 से। जुलाई 2024 से सितंबर 2025 के बीच में आपको जॉब मिल जाएगी। तो अभी अच्छे से तैयारी कर लीजिए। अगर कोई ट्रेनिंग डिप्लोमा और करना चाहते हैं तो वो कर लीजिए ताकि अच्छी जॉब मिले और आप अच्छी तरक्की करें। उपाय क्या करना है? पहला उपाय, शनिवार के दिन पंजीरी। पंजीरी कैसे बनती है? आटे को भूना घी में और उसमें चीनी मिला दिया, पंजीरी तैयार। ऐसी पंजीरी बना के आप जो है हर शनिवार के दिन कम से कम आठ मुट्ठी पंजीरी अपनी मुट्ठी में भर के काली चींटियों को, लाल चींटियों को, जो चींटियां मिल जाएं चींटियों को खिलाना शुरू करिए। दूसरा उपाय, प्रतिदिन नियम बना करके आप भगवान विष्णु का पूजन करें, भगवान विष्णु की आरती करें और उनसे प्रार्थना करें कि आपको बहुत अच्छी जॉब मिले, आपकी तरक्की हो, जीवन में खुशहाली बढ़े। ये उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी इच्छा पूरी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात तुला राशि की। तुला राशि वालों की मन की चिंता दूर होगी, नौकरी में उन्नति के योग बन रहे हैं, मान यश आपका बढ़ेगा। बातचीत के समय आक्रामक तेवर ना दिखाएं। हर जगह आप अपनी मन मर्जी से काम करने की कोशिश ना करें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के खर्चे बढ़ेंगे। अहंकार की भावना मन में ना बढ़ने दें। हर काम धैर्य से करना होगा। परिवार को और वक्त देना होगा। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग मरून। उपाय, किसी गरीब को एक किलो आटा दान करें।
धनु राशि, धन लाभ का योग आपके लिए बन रहा है। ऑफिस में अपनी मान प्रतिष्ठा के प्रति सतर्क रहें, वाणी पर नियंत्रण रखें, छोटे रोगों को हल्के में ना लें, पैसा किसी को उधार ना दें। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को एक किलो दूध दान करें। अब वक्त हो गया है एक और सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है दिनेश अग्रवाल। दिनेश अग्रवाल जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है सात अप्रैल उन्नीस सौ पचासी, रात को दस बजकर तीस मिनट, मुंबई का जन्म है। इनका सवाल है कि व्यापार ये करते हैं, उस व्यापार में अच्छी सफलता नहीं मिल रही है, तरक्की नहीं हो रही है, क्या करें? दिनेश जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है, आपके सामने है। आपकी वृश्चिक लग्न की कुंडली है और तुला राशि है। आपका जन्म विशाखा नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी बुध की महादशा चल रही है जो जून 2013 से शुरू हुई है और ये जून 2030 तक चलेगी। और बुध में राहु की अंतर्दशा नवंबर 2022 से शुरू हुई है और ये जून 2025 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, जहां ये आठ नंबर लिखा हुआ है ये है वृश्चिक लग्न और वृश्चिक लग्न का स्वामी मंगल 23 डिग्री का ये बैठा हुआ है छठे घर में, साथ ही राहु बैठा है 26 डिग्री का। और बिजनेस प्रोफेशन के लिए देखते हैं दसवां घर, दसवें घर का स्वामी है सूर्य और सूर्य जाकर बैठा है पंचम स्थान में 24 डिग्री का बुध और शुक्र के साथ। आपके भाग्य का स्वामी है चंद्रमा और चंद्रमा बारहवें घर में बैठा है केतु के साथ। काम में उतना मन नहीं लगता है। बिजनेस में सफलता के लिए काम में मन भी तो लगाना पड़ेगा। तो क्या उपाय करें जिससे कि काम में पहले मन लगने लगे, फिर व्यापार आप अच्छे से करेंगे तो सफलता मिलेगी ही। देखिए, पहला उपाय, प्रतिदिन भगवान शिव को जल चढ़ाइए। ज्यादा से ज्यादा सफेद रंग के कपड़े पहनने की कोशिश करिए। सोमवार के दिन किसी गरीब को दूध का दान करें और नियम बना करके नियमित रूप से आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी से प्रार्थना करें कि आपका पराक्रम और बढ़े और व्यापार में आपको सफलता मिले।
आपकी कुंडली के हिसाब से जून 2025 से व्यापार में अच्छी सफलता प्राप्ति के योग नजर आ रहे हैं। अभी धैर्य से काम करते रहने का समय है। ज़्यादा उधार लेन देन ना करें, लोन लेकर बिजनेस को बढ़ाने की कोशिश ना करें। अपनी स्किल से नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके व्यापार को बढ़ाने की कोशिश करें और अनजान लोगों के भरोसे कोई काम ना छोड़ें। इन बातों का ख्याल रखेंगे। अप्रैल 2025 से, जून 2025 से स्थितियां बदलेंगी और फिर व्यापार आपका अच्छे से तरक्की करने लगेगा। अभी संभल कर चलने का समय है, तो ये उपाय करिएगा, हनुमान जी के आशीर्वाद से सब कुछ अच्छा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात मकर राशि की। कार्य क्षेत्र में स्थिति बेहतर होगी, नए निवेश आप कर सकते हैं। साझेदारी में बिजनेस करने से बचें। यात्रा से लाभ का योग है। सेहत ठीक रहेगी। शुभ रंग सफेद। उपाय, भगवान शिव को जल अर्पित करें। कुंभ राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। सोचे हुए काम पूरे होंगे। लाइफ पार्टनर से मतभेद बढ़ सकते हैं। काम की वजह से थकान रहेगी। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें। मीन राशि, अचानक लोगों से, अनजान लोगों से आज मुलाकात होगी। धैर्य से काम करना होगा। कुछ नया सीखने के लिए समय अनुकूल है। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। लंबी दूरी की यात्रा ना करें। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, देसी गौ माता को रोटी खिलाएं। अब वक्त है आज के उपाय का। यदि मन में बहुत ज़्यादा नेगेटिव विचार आते हैं तो ये उपाय जरूर करिए। क्या करना है? सोमवार के दिन भगवान शिव के मंदिर जाकर पूजन करें। गंगा जल, दूध, दही, शहद अर्पित करें। बेलपत्र चढ़ाएं, भोलेनाथ की आरती करें और रुद्राक्ष की माला से 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। धीरे धीरे नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।